असलाम लेकुम स्टुडेंट्स मैं हूँ फाहद और आज की नेक्स वीडियो है वो है CSS Slabers and Test Pattern for Computed Exam इस वीडियो में मैं आपको थोड़ से टिटेल से प्रताऊंगा कि CSS का Slabers आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं और इसके लावब इसका Test Pattern क्या है मतलब Compulsory और Optional Subjects का क्या Test Pattern है और कितने Marks होते हैं उसके बाद यहीं आपके Further Interview में कितने Marks होते हैं जो सारा Compile करके जो आपको Final Merit की तरफ लेका जाते हैं तो इसमें सबसे पहले जो मैं आपको जीज बताऊंगा वही कि CSS Slabers अप्टिट हो चुका है 2016 के बाद जो CE 2016 का हुआ था उसमें इसको कुछ इसमें एमेडमेंट्स किया गया यानि इसमें डिफरेंट सब्यक्ट्स को एड़ किया गया तो सबसे पहले हम चलते हैं कि सबसे पहले आप से लेपर जो है कहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो सिंपल जैट के यहां से आप गूगल में अदर लिखेंगे CSS Slabers तो CSS Slabers 2018 PDF या इसमें इसको यहां प्याप करेंगे तो आपके पास यह आजएगा डिवाइस लेपर और CSS Complete Examination 2016 सो यहां पर मैंने इसको पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है यहां पर मेरे पास डाउनलोड है तो इसलिए मैं आपको यहीं से दिखा देता हूं जी तो इसमें CSS का जो Slabers है वो मैंने इंटारी डाउनलोड करके रखा हुआ है इसमें Federal Public Service Commission का यह Slabers है और यह आप देख सकते हैं कि 2016 के बाद अप्रेट हो था और इसमें सब्जेक्ट में जो चीजें हैं वह कुछ इंक्लूड है कि रवाइस स्कीम और से इसे हैं इसमें जो नौन मुसलिम्स हैं उनके लिए एडवांटिज है कि वह सब्जेक्स लट कर सकते हैं उसके बाद हैं अकाउंटेंसी और इंडिकल्चर फॉरस्ट्री यानि स्कूर ने मर्च कर दिया है अन्थ्रोपालोजी न्यू सब्जेक्ट इंक्लूड किया गया है अब मैथ्मेटिक्स हैं अरेविक बलवची बॉटनी बिटिश्ट्री बिजिस अड्मिनिस्ट्रेशन केमिस्ट्री उसके बाद यहां से आपको अगर मैं इनके ग्रूप माइस दिखाऊं तो वह ज्यादा होते हैं जो हर स्टुरेंट्स ने स्ट उसके बाद जो ड्यक्स आपने डिफ्रेंट करने होते हैं तो तोटल अगर six group हैं तो six group में से आपने six hundred marks अपने elect करने हैं और यहां पर लिखा है group one में क्या आप 200 marks का एक ही subject select कर से हैं और यहां से कुई students computer science का है तो two hundred marks का एक subject elect करेगा इस group में से और इसके लावब और कोई subject elect नहीं कर सकता उसी तरह group two में अगर हम देखे तो में इसमें केमिस्टी अप्लाइड मैत्माटिक्स प्यूर मैत्माटिक्स और उसके लावब स्टैट्स जिशाइड जैजिऑ अब यहां पर कुछ इस तरह है कि इस ग्रूप मे भी आप एक ही सब्छेक्ट कर सकते हैं लेकिन अगर आपने अप्लाइड मैटमेटिक्स को स्टैट्स को भी साइट कर ले यानि जो मैट से रेटर कम्बीनेशन है जियोलोजी इसमें से भी आप 200 मार्क्स अपने कंप्लीट करेंगे उसके बाद ग्रूप 3 में लिखा है कि आपने 100 मार्क्स का और इसमें से भी आप 100 मार्क्स का एक सब्जेक्ट उठा सकते हैं इसमें काफी सब्जेक्ट हैं जो स्टूडेंस के लिए काफी एक स्पॉयर है नौलिश का कि वह इस चीज़ को इसको करें और इसमें एक्सप्लॉड करें तो आपने यह जरूरी नहीं है कि हर ग्रूप में से पब में भी स्टारे कि उठाना है आपने एक स्टोयर्ट यह ऐसं को स्लेक्ट करता है तो तो से बार अगर उसके यहां से हो जाते हैं और उसके बाद अगर गांचs को जाए उसके बाद उसके माज जो ग्रूप 6 है उसमें एक उसके 100 marks कराएजाएगा तो उसके 6 100 marks complete हो जाएगे तो आपने अपने 600 marks complete करने हैं बाकिन का इस लेबल जो है वह डिटेल में तमाम पूरी में मैं जो आप चेक कर सकते हैं अगर मैं इस लेबल को यहां पर explore करने लगए तो यह वीडियो काफी lengthy हो जाएगा लेकर मैंने आपको इस वीडियो में सिर्फ यही बताना था क्या आप कहां से डाउलोड कर सकते हैं और how this is helpful for you इसके लाब को question हो तो आप जरूर comment box में प्लेस कर सकते हैं और इंशाला मैं CSS के और भी काफी वीडियो यहां पर upload करूँगा जो आपके लिए काफी helpful होंगी CSS levels and test pattern कुछ इस तरह होता है कि compulsory का तो टेस्क पैटर्न है वह 100 marks का यहां जिस्क्स और मार्क्स आपके और आपके ऑप्शनल के हैं तो इसमें आपको 33 marks 40 marks से क्योर करने होंगे पास होने के लिए और जो ऑप्शनल है उसमें 33 marks हैं तो उससे अबब मार्क्स हैं तो पहराब पास कंसीडर किये जाएंगे फानली आई होब यह वीडियो आपको काफी पसान आई होगी और चैनल को जरू सब्सक्राइब करें ताके मेरी न्यू वीडियो भी आपको रसीव होती रहें रिगार्डिंग CSS कोई question हो तो आप जरूर कमेंड बॉक्स में प्लेस कर सकते हैं और इस वीडियो को जाद जाद सब्सक्राइब करें ताके और स्टोर्ट के लिपी काफी हैं फूनों एक्टर के लिए अलाहाफिज